तन मन की सेहत के लिए योग लोगों की पहली पसंद बन चुका है। और स्वाभाविक है कि जिस चीज़ का हम अभ्यास करते हैं, फिर उसके बारे में जिज्ञासा हमारी बढ़ती भी चली जाती है कि हम अगर समय दे ही रहे हैं तो क्यों ना ठीक रूप में अभ्यास किया जाए जिससे कि हमें इसका पूरा पूरा फ़ायदा मिले। अनेक जिज्ञासाएँ साधकों के सामने आती हैं और जब जिज्ञासा सामने आती है तो मुझे तो बहुत अच्छा लगता है और इसलिए अच्छा लगता है कि मेरे विश्वास को बल मिलता है कि लोग इस विद्या को अब अपना रहे हैं और इसके प्रति गंभीर हैं। एक जिज्ञासा सामने आई है कि कपालभाति, जो कि एक बहुत बहुचर्चित क्रिया है योग की, आसान है, फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं और इसलिए इसके बारे में बहुत से भाइयों ने पूछा है, बहुत सी बहनों ने भी जिज्ञासा की है कि ये एक क्रिया है या प्राणायाम है। मेरा इस बारे में सोच ये है कि अगर आप योग का अध्ययन करते हैं तो हमें बिल्कुल सही जानकारी होनी चाहिए जिससे कि आगे आपके माध्यम से जो योग चले तो उसमें कुछ भ्रामक चीज़ें ना आने पाएँ। लेकिन अगर सिर्फ अभ्यास के फ़ायदा उठाने तक सीमित है तो आप कुछ भी नाम रख दें, लेकिन क्रिया ठीक से होनी चाहिए। लेकिन जब आप अभ्यास कर ही रहे हैं तो आपको ये पता होना ज़रूरी है कि कपालभाति एक हठ योग की क्रिया है। षटकर्म माने जाते हैं शरीर शोधन के, उनको कायाकल्प की क्रिया भी कहते हैं। तो उनमें से एक कपालभाति है। और कपालभाति भी केवल वो नहीं जो आप मुझे या कुछ अन्य योग गुरुओं को टेलीविज़न चैनल्स पर या सार्वजनिक कार्यक्रमों में करते हुए देख लेते हैं, वो आरंभिक क्रिया होती है जिससे कि हर व्यक्ति उसको कर सके। लेकिन कपालभाति जो शरीर शोधन की क्रिया के रूप में हम करते हैं, तो पहली बात तो यथा नाम तथा गुणा, नाम से ही पता चलता है कि कपाल भाती यानी जहाँ पूरे शरीर को शोधन करने के लिए छह क्रियाएं हम करते हैं, नेति, धोती, बस्ती, त्राटक, नौली और कपालभाति, उनमें से एक कपालभाति है। और कपालभाति का जो क्षेत्र है जिसके ऊपर इसका सीधा सीधा असर है वो हमारा कपाल है।
हालांकि इसमें हमारी नाभि से लेकर के और कपाल तक का इन्वॉल्वमेंट होता है और इनका शोधन भी होता है, इनकी पुष्टि भी होती है। लेकिन उसके बावजूद भी जैसा कि नाम उनका जो कहते हैं रियल इम्पैक्ट है, असली प्रभाव है, वो हमारे कपाल क्षेत्र पर पड़ता है। तो हमारे गर्दन से ऊपर का जो पूरा अंग है कपाल, वो हमारा उससे भाति का मतलब होता है दमकना। न तत्र सूर्यो भाति न भाति चंद्र तारकम, तो यानी भाति का मतलब है दृश्यमान होना और दमकना। तो हमारा मुखमंडल दमकने लगता है, हमारी बौद्धिक प्रखरता बढ़ती है, हमारे जो कपाल में नर्व्स हैं उनकी शुद्धि होती है, क्योंकि कायाकल्प की क्रियाओं का जो इम्पैक्ट है वो शोधन के रूप में पहले है और शोधन के बाद पुष्टि है और पुष्टि के बाद दैदीप्यमान होना है। तो कपालभाति जब हम करते हैं तो ये हठ योग में इसको षटकर्म के अंतर्गत लिया गया है। ये प्राणायाम के रूप में हमारे जो पुराने जो भारतीय शास्त्र हैं, क्योंकि जो उद्देश्य है हमारा वो है कि जो मूल भारतीय योग है जिसकी तरफ दुनिया उम्मीदों से देखती है, तो उसकी मौलिकता को बचा करके रखना, वरना आधे अधूरे जानकारी के आधार पर भी बहुत सी योग प्रणालियाँ लोगों ने विकसित कर ली हैं, तो उससे कहीं इसकी मौलिकता को चोट लगने का डर रहता है। हम आगे बढ़ें, इसमें कोई संशय नहीं है, नए से नए आविष्कार हों वो भी होने चाहिए, लेकिन जो मूलभूत सिद्धांत हैं वो उनकी मौलिकता बनी रहनी चाहिए। तो हठ योग में जो कपाल भाती का स्वरूप बताया, तो उसमें इसके तीन रूप हैं। एक तो वात कर्म कपाल भाती कहलाती है, जो आप और हम आम तौर पर जानते हैं कि नाक से इसमें सांस छोड़ा जाता है और नाभि को इसमें सिकुड़ने दिया जाता है। यानी जो हमारे सांस लेने की कहिए कि वेग है उसका जस्ट हाफ इसमें हम एक्सरसाइज करते हैं। यानी गति उसकी जो है इस प्रकार से होती है कि सांस छोड़ने पर ध्यान दिया जाता है, छोड़ने में ही आवाज़ भी होती है, लेने में कोई आवाज़ नहीं होती है। और वो केवल सांस के माध्यम से और ध्यान के माध्यम से इसका हम लाभ लेते हैं। दूसरी जो इसका रूप है वो है व्युत्क्रम कपालभाति। व्युत्क्रम कपालभाति में वो जल के सहयोग से होती है। जैसे आप नेति कर्म करते हैं तो ऐसे ही व्युत्क्रम कपालभाति होती है। उसमें आप नासिका से, दोनों नाक से पानी पी लेते हैं, यानी पानी नाक से अपने शरीर में भीतर ले लेते हैं और इतना धीरे से और संतुलन के साथ करते हैं कि वो खोपड़ी में आपको तकलीफ ना दे, बल्कि वो सीधा मुख में आ जाए और मुंह से उसको फिर हम बाहर निकाल देते हैं। दूसरी क्रिया के बाद फिर जो तीसरा इसका स्वरूप है वो है शीत कर्म कपाल भाती। जो शीत कर्म कपाल भाती है उसमें जल मुख से लेते हैं और फिर जालंधर बंद लगा करके, यानी ठुड्डी को गर्दन के गड्ढे में स्थापित करके थोड़ा आगे झुक करके और जीभ के सहयोग से हम नाक के रास्ते उस जल को बाहर निकाल देते हैं। तो ये तीन रूप कपालभाति के हैं। लेकिन जब हम और अधिक प्रयोग करते हैं इसमें, तो कपालभाति का प्रभाव क्षेत्र, मैंने कहा कि नाभि है, डायफ्राम है, लंग्स हैं, आमाशय भी है, और इसके साथ साथ फिर ऊपर हमारा जो मतलब हृदय है और कपाल है, इस तक उसका प्रभाव जाता है। तो इसमें अगर हम करते हैं नज़ला जुकाम ठीक करने के लिए कपालभाति को, तो फिर हमारा जो ध्यान का यानी वर्क फोकस है वो नासिका के ऊपर होता है, यानी नाक पर हम प्रेशर दे करके सांस को छोड़ते हैं और नाभि को इसमें सिकोड़ते हैं या सिकुड़ने देते हैं कहिए, क्योंकि उसका जो साइड इफ़ेक्ट है वो नाभि के ऊपर जाता है। लेकिन अगर हमारा उद्देश्य नाभि है यानी मणिपुर चक्र, और उसके साथ साथ फिर हमारा लिवर और ऊर्जा का ऊर्ध्वगामी बनाना यानी सुंदरता को बढ़ाना, तो फिर उसमें नाभि पर वर्क होता है, यानी हम नाभि झट से सिकोड़ते हैं, जैसे कोई खेलते हुए बच्चे एक दूसरे के पेट में घूंसा मारने का करते हैं तो एकदम से आप अपना पेट अंदर कर लेते हैं और सांस जो है कहीं छूट जाता है। तो ऐसे ही नाभि के सिकुड़ने से जो प्रभाव हमारी नासिका पर पड़ेगा तो वो भी कपालभाति है। यानी एक में नाक से सांस छोड़ते हैं, प्रभाव नाभि पर पड़ता है, एक से नाभि को सिकुड़ने से जो सांस छूटता है उसका प्रभाव नासिका पर पड़ता है और कपाल के ऊपर पड़ता है। तो ये उसका अन्य रूप है। तो इस प्रकार से हम कपालभाति को, जो कि शरीर शोधन की क्रिया है, वो हमारे नाभि से लेकर के और ऊपर कपाल क्षेत्र तक का जो अस्तित्व है उसको वो निर्मल, पुष्ट, शुद्ध और प्रकाशमान यानी दैदीप्यमान बनाती है।
बहुत से भाई कपाल भाती को प्राणायाम के रूप में भी जानने लगे हैं। प्राणायाम की अपनी एक कसौटी होती है, क्योंकि प्राण, कपाल भाती आप खड़े खड़े भी कर सकते हैं, कपाल भाती आप बैठ करके भी कर सकते हैं, और ख़ास तौर से जब हम शरीर शोधन की क्रियाओं में नेति कर्म करते हैं तो उसके साथ कपाल भाती किए जाने का अनिवार्य विधान है कि अगर आप कपाल भाती वहाँ पर नहीं करते हैं तो हमारा जो नेति कर्म है वो जिसकी वजह से हमारी दांत कान और नाक के रोग न व्यापे कोई, नयन सदा निर्मल रहे, नेति कर्म करे जोए। ये बेनिफिट लेने के लिए हम जल नेति, सूत्र नेति, रबर नेति, घृत नेति, दुग्ध नेति ये करते हैं हम। लेकिन उनको करने के बाद और विशेष रूप से जल नेति करने के बाद में हम कपालभाति ज़रूर करते हैं, जिससे कि नेति का हमको कोई नुकसान ना हो। क्योंकि शरीर की एक खासियत होती है कि ये जो बाहरी तत्व हमारे शरीर में है उसको एक्सेप्ट नहीं करता है, फेंक के बाहर निकाल फेंकता है, और वो अगर नहीं निकलता है तो वो हमारे अंदर के सिस्टम सिस्टम्स को इरिटेट करता है, उससे कहीं डिस्टर्बेंस होते हैं। और जिन रोगों के लिए ख़ासतौर से नज़ला ज़ुकाम से बचने के लिए हम मान लिया नेति, जल नेति, सूत्र नेति करते हैं, तो वो समस्या और ठीक होने के बजाय बढ़ने लगती है। तो इसलिए ये विधान है कि चल नेति के साथ में कपाल भाती ज़रूर करनी चाहिए। तो कपाल भाती खड़े होकर के भी की जा सकती है, कपाल भाती बैठ कर के भी की जा सकती है, लेकिन प्राणायाम को खड़े खड़े करने का कोई विधान नहीं है, क्योंकि उसके लिए पहली शर्त ही यह है कि आसन के सिद्ध हो जाने पर आपको प्राणायाम करना चाहिए। आसन के स्थिर हो जाने पर, यानी आसन का अच्छा अभ्यास आपको होने लगे, तब आप प्राणायाम करेंगे तो उसका फ़ायदा होगा। तो कपालभाति प्राणायाम नहीं है। प्राणायाम की दूसरी पहचान यह भी है कि प्राणायाम में कुंभक ज़रूरी होता है, चाहे वो कुछ प्राणायाम में बाह्य कुंभक आवश्यक है, कुछ में अभ्यंतर कुंभक आवश्यक है। अगर हम फ़ायदा लेने के लिए, प्राणायाम वाला लाभ लेने के लिए कपाल भाती को भी प्राणायाम के रूप में अभ्यास करते हैं, तो उसमें अगर उसका प्राणायाम नाम नहीं भी है तो भी उसको प्राणायाम के रूप में हम करेंगे तो उसका हमको फ़ायदा होगा। बहुत बार हम इन चीज़ों को क्लासिफिकेशन में उलझ जाते हैं। अब देखो, आम है, आम एक फल है, आप जानते हैं, लेकिन आप उसको जब सब्ज़ी बनाते हैं तो वो सब्ज़ी है। आम फल भी है, लेकिन कच्ची अम्बी का आप सब्जी बनाते हैं, बहुत स्वादिष्ट सब्जी बनती है। चना अन्न है, लेकिन चने की आप सब्जी बनाते हैं तो वो वहाँ पर सब्जी है। तो ऐसे ही कपालभाति के ऊपर हम ऐसे रिजिड ना हो, हमें उसके मर्म को समझना चाहिए कि अगर हम कपालभाति को कुंभक के साथ में करते हैं, यानी जो bharat yoga की क्रियाओं में भी आपको बताया जाता है कि आप कपाल भाती करें, पचास पचास सांस के पाँच राउंड करें, दस राउंड करें, या अगर आजकल के जिस तरह से बीमारियाँ फैली हुई हैं, ख़ासतौर से फेफड़ों को पूरी बुरी तरह से इफ़ेक्ट होना पड़ रहा है, तो उसमें अपनी क्षमता के अनुसार पाँच बार, दस बार, बीस बार अपना मीटर बना लें। और जब पूरा सांस आपने मान लिया पचास बार का मीटर बनाया, अधिक लोग अच्छे जो साधक हैं वो सौ बार का बना लेते हैं, मैं मान लिया उससे भी ज़्यादा करता हूँ, कोई और साधक उससे भी ज़्यादा करते होंगे, लेकिन वो अपना अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी आवश्यकता के अनुसार, क्योंकि जो प्रयोजन है उसको ध्यान में रखते हुए हम अपनी क्रिया का समय या उसकी बारंबारता, उसके रेपिटेशंस निश्चित करते हैं, ताकि स्टेमिना भी बढ़े, अपना मीटर भी हम बना सकें कि जितना कल किया था उतना आज हो भी गया कि नहीं हो गया। ऐसे नहीं कि मन भाता जितना किया चलो कर लिया, क्योंकि योगा जस्ट फॉर फन नहीं होता है, योग साधना है। तो जब हम इसको पचास सांस का राउंड बनाया, भले तीस सांस का बनाया, भले सौ सांस का बनाया, उसके बाद हम पचास सांस पूरे करने के बाद या सौ सांस पूरा करने के बाद जब अंतिम श्वास छोड़ते हैं तो हम पूरा सांस बाहर छोड़ करके और बाह्य कुंभक लगा लेते हैं। बाह्य कुंभक यानी उसमें हम मूल बंध भी लगा सकते हैं, उड्डियान बंध भी लगा सकते हैं और जालंधर बंध भी साथ में लगा सकते हैं। यानी त्रिबंध के साथ में हम उसको पूर्ण कर सकते हैं। तो वो आप उसको कपालभाति प्राणायाम यदि कह दें तो कोई दिक्कत नहीं है। कपालभाति प्राणायाम तब होगा जब उसके साथ कुंभक जुड़ जाएगा, तब हम उसको प्राणायाम के रूप में फ़ायदा ले सकते हैं। लेकिन जो शास्त्र सम्मत है उसको अगर देखें तो कपालभाति सिर्फ षट कर्म है, यानी छह कर्मों में से एक कर्म है, एक क्रिया है, और उस क्रिया को करने के ऐसे ही तीन रूप हैं जिस प्रकार से नेति को करने के, नेति एक क्रिया है लेकिन नेति को करने के अनेक रूप हमने बनाए हुए हैं। जैसे अभी बोला कि इसमें जल नेति, सूत्र नेति, घृत नेति, दुग्ध नेति, ये सब नेति हैं। तो ऐसे ही कपालभाति में जो है वो, चाहे वो वात कर्म कपालभाति है, व्युत्कर्म कपालभाति है और या फिर शीत कर्म कपालभाति है, और उससे भी आगे जो उसके प्रकारांतर हैं कि नाभि पर उसका प्रभाव लेना है या साइनसाइटिस के ऊपर लेना है, स्नोफिल्स के ऊपर लेना है, तो ये हमें एक्सपर्ट गाइडेंस पर आधारित होकर के तय करना होगा कि मैं किस उद्देश्य से कपालभाति कर रहा हूं, ताकि उसके वेरिएशंस का अभ्यास आपको बताया जाए।
समस्त योगिक क्रियाओं का एक ही उद्देश्य है। और बल्कि सच कहें तो जितने भी हमारे जीवन दर्शन हैं, उनका एक ही उद्देश्य है मानव का कल्याण और उसको चरम उत्कर्ष तक पहुँचने का अवसर देना। तो उसमें उनका जो भी रूप अनुकूल पड़ता है, वो हमें अपनाना चाहिए और उसमें भी ये आपकी समझदारी होनी चाहिए कि नीम हकीम खतरे जान, कि ऐसा नहीं कि चलते चलते कहीं किसी से पूछ लिया, फिर उसका अपना प्रयोगशाला अपने आप को बना लिया, फिर गलती हुआ, फिर उसके बाद भाग्य को दोष दिया या उस टीचर को, योग शिक्षक को दोष दिया, ऐसे नहीं। हमेशा जो काबिल डॉक्टर है, सर्टिफाइड डॉक्टर है, उससे ही हमें अपना इलाज कराना चाहिए। जो जिस विषय का एक्सपर्ट डॉक्टर है, हम उसी मेडिकल साइंस के व्यक्ति से हमें लाभ लेना चाहिए, उससे हमें फ़ायदा होगा। इसी प्रकार से योग के लिए भी सीधा निर्देश दिया है कि गुरुपदिष्ट मार्गेण योगमेव समभ्यसेत, कि किसी अच्छे गुरु के मार्गदर्शन में आपको योगाभ्यास करना चाहिए, जिससे कि आप अपने अभिलषित लक्ष्य को प्राप्त कर सकें और विद्या को बदनाम करने में सहयोगी ना हो। हरिओम।